एक प्रॉब्लम चल रही है, वहाँ के जो लोग हैं कुछ डिमांड कर रहे हैं, तो इन सब के बारे में हम डिटेल से जानेंगे कि आखिरकार एलजी को क्यों हटाया गया, क्या इल्जाम लगाया जा रहा है एलजी के ऊपर, यहाँ पर क्या बोला गया है कि केंद्र सरकार उनकी मांगों को नहीं मान रही है, और ओवरऑल गवर्नर के कॉन्टेक्स्ट में हम काफी कुछ जानेंगे इस वीडियो के अंदर। आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, अगर आप यूपीएससी की तैयारी करो, इस बार का यूपीएससी प्रीलिम्स 28 मई को होने वाला है, अगर आप उसको क्रैक करना चाहते हैं तो हमारे द्वारा prelims specific batch S I P plus, जो कि 200 से भी ज्यादा घंटे की लाइव क्लासेस इसके अंदर होंगी, बुक्स आपके घरों तक भेजे जाएंगे, ऑल इंडिया ओपन टेस्ट दे सकते हैं, ये सारी चीजें बहुत कम दाम पर। आपको हमारे वेबसाइट ऐप पर जाना या फिर कमेंट सेक्शन में इसका लिंक डाल दूंगा, वहां पर यूज करिएगा कोड अंकित लाइव, ताकि आपको यहां पर मैक्सिमम डिस्काउंट मिल सके और आप इसको ज्वाइन कर सकें। अगर आप अगले साल की तैयारी कर रहे हो 2024 के लिए, तो ये वाला जो प्रीलिम्स और मेंस का पूरा फुल फ्लेज बैच है ये ज्वाइन कर लेना, या फिर अगर आप प्योर हिंदी वाले स्टूडेंट हैं तो आप सबके लिए एक बड़ी खबर, क्योंकि परसों से हमारा पहला प्योर हिंदी वाला जो बैच है वो भी स्टार्ट हो रहा है, इसको ज्वाइन करो। मतलब जो भी कोर्स आपको लेना हो स्टडी आईक्यू पर, आपको यूज करना है code Ankit live to get maximum discount. इसके अलावा और अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हुआ क्या है। जैसा कि मैंने आपको बताया, केंद्र सरकार के द्वारा जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है लद्दाख के आर के माथुर, उनको यहां पर केंद्र सरकार ने हटा दिया है और अभी करंट के जो गवर्नर थे अरुणाचल प्रदेश के अंदर, इनका नाम है BD Mishra, he is basically retired brigadier. तो ब्रिगेडियर बीडी मिश्रा जी को, जो कि अरुणाचल प्रदेश के गवर्नर थे, उनको लद्दाख का नया लेफ्टिनेंट गवर्नर अपॉइंट किया गया है। और साथ ही साथ यह भी बोला गया है कि जो माथुर साहब हैं उन्होंने रेजिग्नेशन दिया है और उनको एक्सेप्ट कर लिया गया है। माथुर साहब का मैं आपको बता दूं, 1977 के, अ, रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर रह चुके हैं एंड, अ, लद्दाख के पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर थे। ध्यान रखिएगा, 2019 में आपको याद होगा जब जम्मू कश्मीर एक पूरा राज्य हुआ करता था, उस समय यहां पर आर्टिकल 370 को एक प्रकार से खत्म कर दिया गया। मतलब अभी भी आर्टिकल 370 है हमारे संविधान में, लेकिन उसका कोई ऐसा बहुत महत्व नहीं है। तो यहां पर अब क्या है कि जम्मू कश्मीर एक राज्य बन गया और लेफ्ट और ये जो लद्दाख है वो आपका एक यूनियन टेरिटरी, मतलब दोनों, सॉरी, ये भी यूनियन टेरिटरी और ये वाला भी यूनियन टेरिटरी बन गया। मांग हो रही है कि जम्मू कश्मीर को भी राज्य बनाया जाएगा आगे चलकर, वो देखना होगा कब होता है। लेकिन लद्दाख का तो ऐसा लग रहा था कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है, क्योंकि लद्दाख की तो हमेशा से डिमांड हो रही थी कि उनको जम्मू कश्मीर से अलग होना है, उसको यहां पर एक्सेप्ट कर लिया गया था। और इसमें आप देख सकते हो कारगिल वाला एरिया और जो पूरा लद्दाख वाला, दोनों को मिलाकर ये यूनियन टेरिटरी बनाया गया। तो जो पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर बने लद्दाख के, वो थे आपके आर के माथुर। लेकिन जैसा आप देख सकते हो कि अब उनको हटा दिया गया है और नए लेफ्टिनेंट गवर्नर को अपॉइंट कर दिया गया है। अब क्वेश्चन यह है कि आखिरकार ये सेंटर के द्वारा क्यों किया गया।
इसको समझने के लिए थोड़ा सा आपको बैकग्राउंड में जाना होगा। यहां पर क्या हो रहा था कि जब से ladakh जो है यूनियन टेरिटरी बना था तो वहां पर कुछ लोग जो ऐसे थे जो नाखुश थे, उनका कहना था कि नहीं, इसको भी यहां पर एक प्रकार से प्रोटेक्शन देने के लिए, क्योंकि ladakh एक फ्रजाइल जोन है, हिमालयन रेंजेस में आता है और आपको पता होगा कि वहां पर एनवायरमेंट को लेकर काफी ज्यादा कंसर्न होता है। तो यहां पर क्या है कि एक, एक सिविल सोसाइटी ग्रुप है, जैसे कि आप देख सकते हो ले एपेक्स बॉडी और कारगिल डेमोक्रेटिक अलायंस, ये लोग मिलकर काफी सारे डिमांड कर रहे हैं जिसके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा। और इनके द्वारा बोला गया है कि दिल्ली के अंदर 15 फरवरी से इनके द्वारा प्रोटेस्ट किया जाएगा, वो आगे वाली बात होगी। जहां तक ये एपेक्स बॉडी की बात है तो 2020 में ये वाला बना था आपका, जिसका नाम है people's movement for constitutional safeguard, ठीक है, अंडर the six schedule, इसको बोला गया एपेक्स बॉडी, ये लेह से रिलेटेड है। फिर इन्होंने क्या किया, कारगिल वाला जो डेमोक्रेटिक अलायंस है उनके साथ गठजोड़ कर लिया, उनके साथ मिल गए और यहां पर डिमांड करने लगे। अब डिमांड क्या है बेसिकली इनका, डिमांड अगर आप देखोगे तो ये है आपका फुल फ्लेज स्टेटहुड, पूरी तरह से स्टेटहुड मिलना चाहिए ladakh को, कॉन्स्टिट्यूशनल सेफगार्ड मतलब सिक्स्थ शेड्यूल में इनको शामिल होना है, लोकसभा और राज्यसभा के अंदर एडिशनल सीट्स होना चाहिए, रिक्रूटमेंट जल्द से जल्द होना चाहिए। और यहां पर सबसे बड़ा जो मुद्दा है वो यही है सिक्स्थ शेड्यूल का। अब आपको पता होगा हमारे संविधान में आर्टिकल 244 उसके अंदर आता है सिक्स्थ शेड्यूल। अभी प्रेजेंट में क्या है, हमारे देश के चार राज्य जो कि ए टी एम एम, मैं इस तरह से याद रखता हूं इसको, आसाम, टी से हो गया त्रिपुरा, एम एम मतलब मेघालय और मिजोरम, ठीक है। ये जो चार राज्य हैं इनके 10 ऑटोनॉमस काउंसिल आपको देखने को मिलेंगे। कहने का मतलब यह है कि जो दो दस ऑटोनॉमस काउंसिल हैं इन चार राज्यों के अंदर, उनको बहुत सारी, अ, जो है सुविधाएं दी गई हैं, ऑटोनो-, ऑटोनॉमी दी गई है कि वो अपना डिसीजंस कई सारे खुद ले सकते हैं। और ladakh के अंदर मैं आपको बता दूं कि दो लाख चौहत्तर हजार के आसपास आपको पॉपुलेशन देखने को मिलेगी, जिसमें से 80% ट्राइबल्स हैं। तो ladakh के द्वारा डिमांड किया जा रहा है कि जिस तरह से नॉर्थ ईस्ट की ये चार राज्य सिक्स्थ शेड्यूल में आते हैं, वैसे ladakh को भी इसके अंदर शामिल किया जाए ताकि ladakh अपने आप खुद से डिसीजन ले सके, रादर देन सेंटर के द्वारा डिसीजंस को थोपा जाए ladakh के ऊपर। हम यहां पर चाहते हैं कि हम खुद इसको लेकर डिसीजंस लें। तो ये सबसे बड़ा डिमांड यहां पर बताया जा रहा है। गवर्नमेंट का स्टैंड क्या है, देखो गवर्नमेंट कह रही है, जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है उनका कहना है कि नहीं, हम इस डिमांड को नहीं मान सकते, यहां पर ट्राइबल पॉपुलेशन के लिए जो भी कुछ करना है, सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट, ये सारी चीजें ये हम डायरेक्टली कर रहे हैं, बहुत सारे फंड्स प्रोवाइड कर रहे हैं ladakh को ताकि उनकी जो भी नीड्स हैं वो हो सकें। जैसे कि यहां पर रिक्रूटमेंट को लेकर बोला गया कि ladakh एडमिनिस्ट्रेशन ने रिसेंटली 10% से जो कोटा है शेड्यूल्ड ट्राइब्स का वो बढ़ाकर 45% कर दिया। तो ये सारी चीजें सेंट्रल गवर्नमेंट कह रही है कि हम यहां पर एनफ कर रहे हैं, लेकिन वहां ladakh में अलग प्रोटेस्ट देखने को मिल रहा है। लेकिन क्वेश्चन ये है कि ये जो एलजी को हटाया गया है, देखो यहां पर एक और चीज बोला जा रहा था ladakh के लोगों के द्वारा कि सबसे पहले तो आप एलजी को हटाइए। क्यों? क्योंकि जो एलजी है वो बेसिकली सारा कंसंट्रेशन ऑफ पावर, इतना बड़ा ladakh है, मतलब कि ये जो ladakh आप देख रहे हो, इतना बड़ा अगर ladakh है तो यहाँ पर जितना भी कंसंट्रेशन ऑफ पावर है उनके पास सारा डिसीजन आ जाता है। एक डिसीजन के माध्यम से वो सारे चेंजेस कर देते हैं, वो वहाँ की ज्योग्राफी को नहीं समझते, प्रॉब्लम्स को नहीं समझते और सिंपली उनके द्वारा डिसीजन लिया जाता है। जैसे कि आपने रिसेंटली याद होगा सोनम वांगचुक, सोनम वांगचुक काफी फेमस है, थ्री इडियट्स उन्हीं के, जो उन्हीं से इंस्पायर हुआ था बेसिकली, और पॉपुलर वॉइस है सोशल मीडिया से लेकर हर जगह। तो बेसिकली उन्होंने अपने इंटरव्यू में यह कहा था कि जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है वो एक आउटसाइडर है, सबसे पहली बात, मतलब कि कोई हमें ऐसा गवर्न करने वाला होना चाहिए जो हमारा, हमारी तरह हो, हमारे जैसा हो, जो हमारे नीड्स को समझ सके। यहां पर उनका कहना था कि six thousand rupees six thousand crore, यहां पे ये करोड़ होगा बेसिकली, 6000 करोड़ जो है जो ladakh को एलोकेट किया गया है उसका 90%, मतलब आप कह सकते हैं चौवन चौवन सौ करोड़ रुपए जो है वो डायरेक्टली अंडर आ जाता है लेफ्टिनेंट गवर्नर के, और वो जैसे चाहें वैसे यहां पर उसको खर्च कर देते हैं ladakh में। वो एक नॉन इलेक्टेड पर्सन है, सेंट्रल गवर्नमेंट उनको अपॉइंट कर रही है, and he may take decisions under pressure, मतलब कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो भी कहेगी वही तो वो करेंगे। तो यहां पर सोनम वांगचुक का यह कहना है कि हमारे नीड्स को लेफ्टिनेंट गवर्नर नहीं समझ सकते, और साथ ही साथ यहाँ पर जब, जब वो हमारे ज्योग्राफी को समझेंगे, जब चीज़ों को समझने की कोशिश करेंगे ladakh के, तब तक बहुत देर हो चुकी होगी और वो रिटायर हो जाएंगे और कोई दूसरा लेफ्टिनेंट गवर्नर बन जाएगा। तो बेसिकली यहाँ पर यही हुआ है कि यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट ने लेफ्टिनेंट गवर्नर जो अभी हैं माथुर साहब, उनको तो हटा दिया है, लेकिन अब देखना होगा जो नए लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं क्या वो सिचुएशन को संभाल पाते हैं, नहीं संभाल पाते हैं। एक बहुत बड़ा चैलेंज है सेंटर के लिए, वो देखना होगा। लेकिन इसके साथ साथ आप देख सकते हो 13 राज्यों में, 13 राज्य मैंने आपको बताया ना, 12 राज्य हो गए प्रॉपर और एक यूनियन टेरिटरी हो गया। यहां पर आप देख सकते हो कि आज जो डिसीजन लिया गया उसमें महाराष्ट्र के गवर्नर का रेजिग्नेशन लिया गया है भगत सिंह कोश्यारी साहब का, और जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है ladakh के राधाकृष्ण आर के माथुर, उनका रेजिग्नेशन लिया गया है। और 13 जगह पर चेंजेस किए गए हैं, ये आप सभी के नाम देख सकते हो, जैसे अरुणाचल प्रदेश के नए गवर्नर अपॉइंट किए गए, सिक्किम के नए गवर्नर, झारखंड के, असम के, आंध्र प्रदेश के, छत्तीसगढ़ के, मणिपुर हो गया, नागालैंड, मेघालय, बिहार, महाराष्ट्र और ladakh. इन 13 जगहों के जो गवर्नर्स हैं उनमें बदलाव कर दिया गया है। फिर इसके साथ साथ जल्दी से गवर्नर के बारे में भी जान लेते हैं, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो हमारे संविधान में आर्टिकल 153 हम, गवर्नर के बारे में लिखता है, तो वहां पर यह लिखा हुआ है कि हर एक राज्य में एक गवर्नर होना चाहिए। आगे चलकर क्या हुआ कि मान लो अगर एक गवर्नर है, मान लो जैसे कि आंध्र प्रदेश का कोई गवर्नर है, ठीक है, अब मान लो तेलंगाना का कोई इस समय गवर्नर नहीं है, तो सरकार कई बार आंध्र प्रदेश के ही गवर्नर को जिम्मेदारी दे देती है तेलंगाना की भी। तो 1956 में यह अमेंडमेंट किया गया था आर्टिकल 153 में, और यह कह दिया गया कि एक पर्सन एक से ज्यादा राज्यों का भी गवर्नर हो सकता है। फिर आर्टिकल 155 कहता है कि गवर्नर ऑफ अ स्टेट ये कौन अपॉइंट करेगा, ये अपॉइंट किया जाएगा बाय the president, ठीक है, under his hand and seal. तो मतलब डायरेक्टली प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं, लेकिन आपको पता ही होगा कि प्रेसिडेंट किसके एड एंड एडवाइस पर काम करते हैं। Union council of minister, prime minister और यूनियन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो भी कहेंगे वो प्रेसिडेंट को मानना होता है। तो एक प्रकार से जो भी गवर्नर होता है राज्यों का वो सेंटर गवर्नमेंट ही अपने तरफ से अपॉइंट करती है, एक तरह से आप ये समझ सकते हैं। आर्टिकल 156 यहां पर कितने समय के लिए गवर्नर अपॉइंट किए जाते हैं वो भी बताया है। देखो नॉर्मल जो टर्म होता है गवर्नर का वो पांच साल का होता है, ध्यान रखना। लेकिन ऐसा नहीं है कि अगर मान लो एक पांच साल खत्म हो गया क्या अगली बार अपॉइंट हो सकते हैं? बिल्कुल हो सकते हैं। क्या गवर्नर को पांच साल से पहले भी हटाया जा सकता है? बिल्कुल हटाया जा सकता है, क्योंकि यहां पर प्रेसिडेंट जो चाहें कर सकते हैं और प्रेसिडेंट वही चाहेंगे जो यहां पर गवर्नमेंट कहेगी, जो सेंट्रल गवर्नमेंट कहेगी। फिर आर्टिकल 157, 158 में क्वालिफिकेशन के बारे में है, जैसे कि वो उस रीजन ऑफ इंडिया होना चाहिए, 35 साल मिनिमम उम्र होनी चाहिए, and governor should not be a member of parliament, any state legislature या फिर ऑफिस ऑफ प्रॉफिट होल्ड नहीं करने चाहिए। तो यही पूरा सारांश है यहां पर। आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा जो भी आज चेंजेस किए गए हैं गवर्नर को लेकर। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या आप बता सकते हो, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझिएगा, क्या आप बता सकते हैं कि मान लो अगर राज्य के अंदर जो लेजिस्लेटिव असेंबली है, जो असेंबली होती है राज्य के अंदर, अगर वो इस समय सेशन में है, अगर वो चल रही है, तो क्या उस दौरान गवर्नर ऑर्डिनेंस ला सकते हैं? यह आपको बताना है। ये चार ऑप्शन है, इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया था, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो इस साल, अगले साल, जो भी, use the code Ankit live और जल्द से जल्द अपने बैचेस में ज्वाइन कर सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I S अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।